Andhra Pradesh में West Godavari जिले की एलुरु नहर के किनारे इन दोनों गधों के खून और अवशेष भरे हैं। यहाँ बड़ी संख्या में गधों को भेड़ बकरियों की तरह काटा जा रहा है। आलम यह है कि Andhra Pradesh में गधों की संख्या बहुत कम हो गई है, इसीलिए उन्हें दूसरे राज्यों से लाकर मारा जा रहा है। केवल West Godavari नहीं, Andhra Pradesh के कई जिलों में गधों की अंधाधुंध कटाई हो रही है। भारत में गधों को विलुप्त होने वाले जानवरों की लिस्ट में रखा गया है। भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण के मुताबिक गधे फूड एनिमल के तौर पर रजिस्टर्ड नहीं है, उन्हें मारना अवैध है। लेकिन Andhra Pradesh में गधों को मारकर उनके अवशेषों को नहरों में फेंका जा रहा है, सार्वजनिक स्वास्थ्य को खतरे में डालते हुए। बाजार में उनका मांस करीब छह सौ रुपये किलो बिक रहा है। मीट बेचने वाले एक गधा खरीदने के लिए पंद्रह से बीस हजार रुपए तक दे रहे हैं। लेकिन क्या है वजह? मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक Andhra Pradesh के लोगों को लगता है कि गधे का मांस कई समस्याओं को दूर कर सकता है। वो मानते हैं कि इसे खाने से सांस की समस्या दूर हो सकती है। उन्हें ये विश्वास भी है कि गधे का मांस खाने से यौन क्षमता भी बढ़ती है। इस कारण केवल पश्चिम गोदावरी ही नहीं बल्कि Andhra Pradesh के कई जिलों में गधों को लगातार मारा जा रहा है। इनमें कृष्णा, प्रकाशम और गुंटूर जिले सहित कई दूसरे इलाके भी शामिल हैं। यहाँ उनके मांस की खपत बहुत तेजी से बढ़ चुकी है। बीते दो सालों में कई पशु अधिकार कार्यकर्ताओं ने गधों के अवैध ट्रांसपोर्ट को लेकर शिकायत भी दर्ज करवाई। इनके आधार पर कुछ मामले भी दर्ज किए गए। एनिमल रेस्क्यू ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी गोपाल आर सुरबाथुला ने इस मुद्दे पर अंग्रेजी अखबार डेक्कन क्रॉनिकल से बात की है। उन्होंने बताया, अन्य राज्यों से गधों को Andhra Pradesh ले जाया जा रहा है, कोई इस पर रोक लगाने की कोशिश नहीं कर रहा, जबकि रास्ते में कई सारे चेक पोस्ट हैं। मामले पर Andhra Pradesh के डीजीपी के पास शिकायत दर्ज कराई गई है। उनसे अवैध परिवहन और गधों की हत्या रोकने की मांग की गई है। गोपाल ने आगे बताया कि गधों के अस्तित्व पर गंभीर संकट है। राज्य से गधे करीब करीब गायब हो गए हैं। उन्हें पशु क्रूरता निवारण एक्ट 1960 के नियमों के तहत अवैध तरीके से मारा जा रहा है। यह स्थानीय नगर पालिका एक्ट और नियमों के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों के खिलाफ है। समाचार एजेंसी आईएएनएस की एक रिपोर्ट में पशु अधिकार कार्यकर्ताओं ने बताया कि Andhra Pradesh में गधे का मांस खाने की शुरुआत प्रकाशम जिले के स्टुअर्टपुरम से हुई। यह इलाका एक वक्त चोरों का गढ़ माना जाता था। यहाँ एक मिथक था कि देर तक चलने और गधे का खून पीने से आदमी की घूमने की क्षमता बढ़ जाती है। माना जाता है कि इस मिथक को लेकर ही चोरों ने गधे का मांस खाना शुरू किया था। एक और कहानी है, गोपाल सुरबाथुला के मुताबिक प्रकाशम जिले के वेटापलेम गांव के कुछ मछुआरों के बारे में कहा जाता है कि वे बंगाल की खाड़ी में मछली पकड़ने जाने से पहले समुद्र तट पर गधे का खून पीते थे। हाल में रिलीज हुई टॉलीवुड फिल्म में कुछ निगेटिव किरदारों को गधे का खून पीकर तेजी से भागते हुए भी दिखाया गया था। प्रशासन क्या कर रहा है?
Andhra Pradesh पशुपालन विभाग की सहायक निदेशक धनलक्ष्मी ने बताया है कि गधों की हत्या गैरकानूनी है और इसकी पुष्टि हुई है कि ये हत्याएं की जा रही हैं। उन्होंने कहा, मामले को लेकर मुझे शिकायतें मिली हैं। Animal welfare board of India ने चिट्ठी लिखी है। उन्होंने बताया कि साल 2001 और 2011 में राज्य सरकार ने आदेश दिया था कि गधों का कत्ल नहीं किया जा सकता। धनलक्ष्मी ने आगे कहा कि यह मामला स्थानीय निकाय के तहत आता है। पशुपालन विभाग सिर्फ जरूरत पड़ने पर टेक्निकल गाइडेंस देगा। वहीं टाइम्स ऑफ India से बात करते हुए पश्चिमी गोदावरी के पशुपालन विभाग के जॉइंट डायरेक्टर जी नेहरू बाबू ने बताया कि गधों का कत्ल अवैध है। उन्होंने कहा कि वे इस अपराध में शामिल लोगों के खिलाफ गंभीर कार्रवाई करेंगे। गुंटूर शहरी क्षेत्र के एसपी आर एन रेड्डी ने भी कहा कि वे गधे के अवैध कत्ल और मांस व्यापार की जांच करेंगे। क्या गधे के मांस से यौन ताकत बढ़ती भी है? डेक्कन क्रॉनिकल की दिसंबर 2017 की एक रिपोर्ट के मुताबिक मेडिकल जानकार गधे के मांस के औषधीय महत्व को बेतुका बताते हैं। रिपोर्ट में मेडिसिन के एक प्रोफेसर अथिली वीरा राजू कहते हैं, लोगों को इस तरह की अफवाहों पर भरोसा नहीं करना चाहिए। गधे के मांस के औषधीय महत्व को लेकर कोई वैज्ञानिक कारण या आधार नहीं है। ऐसा अभी तक साबित नहीं हुआ है कि गधे के मांस से पुरुषों की यौन शक्ति में बढ़ोतरी होती है। हालांकि आंकड़े देखकर लगता नहीं कि विशेषज्ञों की राय का लोगों पर कोई भी असर पड़ रहा है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक 2012 से 2019 के बीच देश में गधों की आबादी में करीब 60% की गिरावट देखी गई है। 2019 में अकेले Andhra Pradesh में यह आबादी केवल 5000 रह गई। उसी साल प्रकाशित एक रिपोर्ट के मुताबिक महाराष्ट्र में गधों की संख्या तेजी से कम होने के चलते वहां के स्टेट एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट ने इसे रोकने के लिए सभी कलेक्टरों को सर्कुलर जारी किया था। तब पशु अधिकार कार्यकर्ता और केंद्रीय मंत्री रह चुकी मनेका गांधी ने गधों की अवैध कटाई को भी उनकी घटती आबादी के लिए जिम्मेदार बताया था। सालों से कट रहे हैं गधे। Andhra Pradesh में गधों के मांस की बिक्री नई बात नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय न्यूज एजेंसी रॉयटर्स की सितंबर 2013 की एक रिपोर्ट में ही बताया गया था कि महाराष्ट्र से गधों को Andhra Pradesh लाकर मारा जाता है। रिपोर्ट के मुताबिक उस समय महाराष्ट्र से आंध्र लाए जा रहे आठ गधों को रेस्क्यू किया गया था। तब एक गधे को दस हजार रुपये में बेचा जाता था। इस रिपोर्ट में भी बताया गया था कि आंध्र के लोग मानते हैं कि गधे का मांस खाने से यौन शक्ति बढ़ती है। इस वीडियो में इतना ही। गधों की इस गधों पर हो रही इस क्रूरता पर आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइए। आपके लिए ये खबर लाए थे हमारे साथी आदित्य, मैं आशीष, कैमरे के पीछे हमारे साथी अमितेश। फिलहाल के लिए हम चले।